यहां पर ज्यादे जुन दुछाई हुई है तो इस वजह से ज्यादे किलियर नीच चमक रहा है और यह है डैली मेरट आराटेस कोरीडोर का जो इंडियर रेलवे की लाइन पे बरिज बनाया गया है स्टील का देख सकते हैं और इसके मैं पहले भी अपड़ेट दे चुका हूं देख सकते हैं और आपको बता दूँ कर यह जो लैप्ट में जो दिखाई दे रहा है जो लेप्ट में जारी है लाइन वो जारी है साहिवाबाद के लिए साहिवाबाद, आनंद भिहार, नियु असोक नगर और सराय काले खान निकल जाएगी और यह जो जो राइट में दिखाई दे रहा है यह जा रहा है गाजियाबाद, गुल्ड हैर, दोहाई यह इंडियान रेलवे की मालगाड़ी खड़ी हुई है और आपको देख सकते हैं कि दोन तश्वीर आ रही हैं अपको एक तो इंडियार रेलवे की यह मालगाड़ी चलते हुए दिखाई देगी, दूथरी इंडियार जो राइटीयस कोरिडोर रैपिड रेल आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी, बन 80 किलो मीटर की रफ्तार से और यहां से ही इसमें बिजली प्रुबाइड करवाई गई है एलेक्रिक सिटी इस जगे से तो चलते हैं गाजयबाद के स्टेशन पर दिखाते हैं आप लोगों को तश्वीर है कुछ ऐसा नजा रहा यहां का और यह व्यू है यहां का सिद्धारतनगर का तो देख सकते है हैं ने चाहिएं सारा क्योंकि कहरे की वजह से नहीं चमक ओरहा है कॉ और यह इधर आ जाता है कहले वटता कि यह सारा कहला बठा है हैं कि वर यह एक और यह जया रही है यह अज सकते हैं कि अजrä सकते हैं तब यह इक गाड़ी आ रही है इंडियार Selena ema दैख kiss कि यह देख सकते हैं कि तश्वीर है यह देखो कि इस्टेशन पर कितना कुछ बर्क कंप्लीट हो चुका है वह आप लोग इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा आप सबको और आपको बता दो कि यहां पर देख सकते इस लाइन पर ओबर एड़ एकुमेंट तो लगा दिये जा चुके हैं लेकिन ओबर एड़ का काम रह एक नमंबर है दोस्तों तो आज डेपो के अंदर ट्राइल स्टार्ट हो चुकए है रैपिड रेल का तो ट्राइल चल रहा है और इस रूट पर भी आ जाएगा ट्राइल तो आप लोग को देखने के लिए मिलेगा और देख सकते हैं वह जा रही है मैट्रो दिखाते हैं आ कि देख सकते हैं यह रेड लाइन की मैट्रो जा रही है रेड लाइन यह देखो यह लाइन जा रही है यहां से और यह मोहन नगर के लिए चला जाता है यहां पर यह इस्टील के गाटर लगे हुए हैं कुछ यह न जा रहा है यहां का तश्वीर आप लोग देख सकते हो कि कितना कुछ बर्क चल रहा है अभी इस टाइम पर यह देख सकते हैं यह अभी टीन सेड बनाने का बर्क चल रहा है क्योंकि इसमें खंबे लगाए जा रहे हैं टीन सेड के तश्वीर आप लोग देख सकते हो यह है गाजियाबाद आरार टीयस इस्टेशन अभी बस यही वर्क चल रहा है और सिलो डाउन यहाँ पर लगा रहता है क्योंकि यहाँ पर यह बनाया जा रहा है इस्टेशन आरार टीयस के इस वज़े से यहाँ पर सिलो डाउन रहता है बहुत जादे देखने के लिए मिलेगा आप लोग को तश्वीर आप लोग अपनी आँखों से देख सकते हैं दोस्तों जो टीन सेट बनाने का वर्क है वो चल रहा है और इसमें दीवारे लगाए जा रही है साइड़ों में और इसमें पेंट किया जा रहा है अंदर इस्टेशन के और इसके जो फ्लोर है वो तैयर किया जा रह को अब आपको पास से दिखाते हैं फिर क्लियर चंपके का ज्याद है देखो कितना सिलोडाउन यहां पर लगा हुआ है तो सिलोडाउन की ही बज़ा था इस्टेशन की बज़ाथ है फिलोडाउन रहता है और यह खंबे लगाए जा रहे है तीन सेड के दोस्तों तो आदे में तो लगा दिये जा चुके हैं दौनो साड़े का भी बचे हुए हैं एक दो ती तीन खंबे इधर बचे हैं और बागी लाश्ट में बचे हैं तो आप लोग को दिखाते हैं आप लोग अपनी आखों से देखना गाजयवाद से गुल्डहर का आज कवर करेंगे गाजयवाद से गुल्डहर तक का आपको दिखाएंगे के इस्टेशन दोनों इस्टेशनों पर कितना कुछ बर्क बचा हुआ है कम्प्रीट होने के लिए आप लोग को देखने के लिए मिलेगा इस वीडियो में देखो तच्वीरे सेट्रिंग लगी हुई है पर जो फेश्ट फ्लोर है उसको भी तयार किया जा रहा है सेट्रिंग लगा के और इसके जो आम्स को इस्टेंड किया जाएगा अभी जो इनमें छेट-छेट से चमक रहे हैं आप लोग देख रहे होंगे उपर का नीचे वाला और उपर वाला क्योंकि इसमें दो फिलोर अभी कम्प्रीट कर लेए गये हैं और दो फिलोर अभी बा यह फोर्स फिलोर तक का है अभी बर्क जो चल रहा है वो अभी इस्टेशन को जो टीन सेड बनाने का काम है वो चल रहा है खंबे लगाए जा रहे हैं बीच-बीच में खंबे लग गए हैं दोनों साइडों के खंबे बचे अभी बाकि बाकि काम चल रहा है तेजी के साथ में बीच-बीच में देख सकते हैं अभी इस पर फ्लोरिंग का काम चल रहा है इसमें गाटर डाल के गाटर डाल के और इन पर फ्लोरिंग किया जा रहा है दोस्तों पीछ बीच में जो छेद चमक रहे हैं इन छेदों में आपको बता दूं के इसमें तरी यां डाली जा रहे हैं वो कुछ अलगी किसम की तरिया होती है चल रहे हैं आगए चलते हुए आपको दोनों साइट से दिखा देते हैं देख सकते हैं इधर ये फ्लोरिंग का काम चल रहा है क्योंकि इधर बचा हुआ था जो बर्क वो इधर ही बचा हुआ था वो भी अब देख सकते हैं फ्लोरिंग कर लिया जा चुका है इस पर अब फ्लोरिंग हो जाने के बाद में इस्वा काम कमप्लीट हो जाएगा देख सकते हैं क्योंकि फिलिस वाले खढ़े हुए है पर चलते हैं हम यहां से राइट मैं फिर आपको दिखाते हैं दोनों साइड का नजारा ने का दो मलंनौर प्लिस। इस सइडा आभी देख लो अभी बर्क चल रहा है इसमें तेजी के साथ माें दोस्तों देखो यह दोनों साइड में यह बर्क चल रहा है आपको इधर से दिखने के लिए मिलेगा है यह दूसरी साइड का है दोस्तों इधर भी अभी जो टीन सेड के खंबे हैं वो लगाए जा रहे हैं देख सकते हैं तश्वीर हैं ये खंबे लगाए जा रहे हैं ये खंबे लगाए जा रहे हैं तीजी के साथ मैं गाजियाबाद इस्टेशन आराइटियस देख सकते हैं ये टीन सेड लगाने के बाद मैं फि फिर आपको दिखाते हैं और भी आगे थे देखो तच्वीर है नजारे आप लोग देख सकते हो यहां के अब धूमका आते हैं फिर आपको दिखाते हैं और इदर यह फाम ने चमक रहा है रेड लाइन का इस्टेशन साइद इस्तल मैट्रो इस्टेशन गाजयाबाद उत्तर पर्देश इंडिया लेको यह रेड लाइन का इस्टेशन है अब वीडियो अच्छा लगे तो हमें लाइक से रेकमेंट करना जादे से जादे दोस्तों देख सकते हैं यह है गाजयबाद का इस्टेशन गाजयबाद आरा इस्टेशन तश्वीर आप लोग देख सकते हैं और आपको बता दू दोस्तों कि जो बर्क चल रहा है यहाँ पर वो चल रहा है अभी यह एंट्री और एक्जेट पॉइंट बनाने का यह देखो यह बर्क चल रहा है यहाँ पर बस यही है यहाँ के नजार है गाजयबाद इस्टेशन के देखो क्रैन मशीन लगी हुई है और यह एंट्री और एक्जिट पॉइंट बनाने का बर्क चल रहा है अभी इस चेगे पर क्योंकि यह रेड लाइन से जोड़ा जाएगा तो यह है और आप लोग बताना के वीडियो कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए केपी संत को लाइक फेयर कमेंट करें जादे से जादे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आप लोगोंने तो कर लेना नीचे रेड कलर का बटन उसे प्रे इस तरीके से लगाए जा रहे हैं टेन सेड के खंबे यह देख सकते हैं और यह आपको एंट्री पॉइंट बनाने का बर्क चल रहा है अभी यह जोड़ा जाएगा और यहां से हम घूम जाएंगे आप राइट में देखो यह है गाजयबाद का स्टेशन कुछ ऐसा तो चल का स्टेशन कुछ जाएगा ओया गाएंट्स जाएगा लाएंट आप बनाने का से सक्षो सत्री हा है झाल